हे गाईज, वेलकम बैक टो लाइफ है टीचिंग, आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कम्प्यूटर से समन्दीत कुछ महत्तरपूर्ण क्यूसिंस के बारे में जो कि KPS, LDC, एक्जाम्स के अंदर बहुती महत्तरपूर्ण होंगे आपके लिए तो चले दोस्तों स्टार्ट करते हैं बेना किसी डिले के आज की वीडियो प्रेशन नमबर वन, पैगराप को सेंटर भी लाने के लिए शॉटकट बताईए दोस्तों इसके जो शॉटकट होती है बहुती कंट्रोल ई बेसे दोस्तों इनको alignment बोलती हैं ये तीन प्रकार की होती है टॉटल और MS Word याने कि जो MS Word 2010 है उसमें ये चार प्रकार की होती है alignment जिसमें Ctrl L होती है Left Land की और Ctrl E Center की और Ctrl R होती है वो होती Right Alignment की और Ctrl J होती Justify की दोस्तों इसने पुछा है Center की तो Center की होती है Ctrl E Next Question What is Full Form of USB? दोस्तों USB की जो Full Form होती है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए USB होती क्या है जो अपने Pen Drive नहीं होती क्या उस से लोट को यानि कि जो Pen Drive होती है जहाँ पे अपने इक Computer से Attach करती है उसी का जो आगे वाला हिस्सा होता है जो Computer के अंदर गुस्ता है उसे ही USB कहती है तो इसकी Full Form होती है Universal Serial Bus Question No.3 Axle Workbook रिकिस्तान का संग्रह है दोस्तों Axle की जो Workbook होती है उसके अंदर क्या होती है और जिसे CT भी होती है और चार्ट्स भी होती है तो उनका ये सभी का संग्रह होता है और ये WavePage देर का WavePage तो दोस्तों इंटरनेट पर यूज़ता है वो तो Excel में होता ही नहीं है Question No.4 Paging की अवधारणा किस से समंदित है Question No.5 निमर में से कौन सी IP Address रोज नहीं बदलते है दोस्तों इसका जो एंसर है हो है Static IP Address Next Question No.6 निमर लिकित में से कौन सा अवस्था परस्तूत करने और पूरा होने की बीच में अंतराल का पर्दिद निदितव करता है Question No.7 निमर में से कौन सा व्यू दस्ताविज के पुरुव पठिका का रंग नहीं दिखाता दोस्तों इसके अंदर होता है Print Preview Question No.8 निमर में से कौन सा Command अदारित ओपरेटिंग सिस्टम है यह होता है कि दोस्तो MS-DOS हैनकी Microsoft Disk Operating System इसके अंदर पिक्चर नहीं होती Only अपने Command के दोरा ही सब कुछ वर्क करवा जाता है तो चलते हैं Next Question पे Question No.9 निवर में से कौन सा गेर अंक्ड़ों का एक उधारन है दोस्तों गेर अंक्ड़ों कौन से होते हैं यह होता है पता Next Question No.10 निवर में से कौन सा Broadband Transmission माध्यम है दोस्तों इनकी Broadband से अपने Attach होने के लिए अपने Modem को कौन कौन से इसमें माध्यम यूज की जा सकते हैं दोस्तों यह Cable के नाम देर के इसने एक तो Cable है जो Coaxial Cable देर की है और एक उपगर है यहनकी Satellite से होता है और एक Optical Fiber Cable होती है तो यह तीनों ही होंगे दोस्तों इसमें यह तीनों ही माने जाएंगे जैसे की MEN यहनकी Metro, Polyton Area Network और WN, Void Area Network और LEN, Local Area Network तो यह तीनों इसके अंदर आएंगे उप्योक्त सवीज का Answer होगा Next Question No.12, निमलिक में से कौन सा Database का आवशक नहीं है दोस्तों इसके अंदर रिपोर्ट है वो Database के लिए आवशक नहीं होती Next Question No.13, निमलिक में से कौन सा Programming भासा का अनुवादक नहीं है दोस्तों इसमें Loader है यह नहीं है जिसे Assembler वासा को अनुवाद करने के लिए Assembler का यूज करते है Compile वासा का यूज करने के लिए Compiler होते है एससे ही जोस्तों जो Loader है वो इसका यूज नहीं होता Next Question No.14, निमलिक में से कौन सा Database तालिका से कुछ डेटा प्राप्त करने के लिए उप्योग किया जाता है तो इसके अंदर है Query Next Question No.15, निमलिक में से कौन सा E-Commerce का प्रकार नहीं है दोस्तों इसके अंदर है Bandaran Next Question No.16, समय में अलेक की सुरुआत करने के लिए किस कुछ जी का उप्योग किया जाता है दोस्तों इसके अंदर है Home यानि कि अपने किसी भी डॉकुमेंट के स्टार्टिंग में जाने के लिए इसका यूज करते हैं Home बटन का Question No.17, विशम का चैन करें दोस्तों आप इसमें खुद देखें, इसमें यह क्या दिरखें है .org, यानि कि Organization, और .com, Communication, या फिर Comerical हो सकता है और .nic, दोस्तों इसके अंदर .in यानि कि इंडिया का टोप लेवल डोमेन नेम दिरखा है और .mail, यानि कि इमेल जो होती है तो इसमें different यह होगा .nic, .in, ओके? Operating System से 3T की कारण क्या हो सकता है दोस्तों इसमें आप खुद ही देख लीजी, जो अगर आपना Operating System यानि कि जो Windows अपने नॉर्मली उसे बोलती है अगर उसके अंदर को treaty आजे तो क्या होगा दिखो, system खराब भी हो सकता है system में एस्तिरता भी आ सकती है तो यह सब ही हो सकते हैं, उप्योग service का answer होगा next question number 19 प्रदशन में slide प्रदशित करने के लिए लगाएगे special effects को क्या गयती है दोस्तो special effects कौन से होते हैं यानि कि यह जो question है वो MS PowerPoint से संबंदित है और इसके अंदर जब भी अपने एक slide से दूसरी slide पे move होते हैं तो उसके बीच में एक effect होता है उसे ही transitions कहते हैं ओके दोस्तो चलिए next question पे question number 20 clipboard या copy buffer से text डालने के लिए किस्तान की रूप में संबर्दित किया जता है दोस्तो question थोड़ा सा language इसकी change कर दी गई है बड़ जो clipboard होता है जब आप Ctrl C बटन कहीं भी प्रेस करते हैं computer के अंदर तो जो अपने copy क्या हो matter है वो clipboard में चला जाता है अब इसने पूछा है कि clipboard में से उस matter को बापिस निकालने के लिए कौन सी की या फिर क्या option अपने use करेंगे तो अगर की पूछे तो Ctrl V यानि की paste और option पूछे तो right click करके आप mouse से भी paste कर सकते हो question number 21 MS Office 2007 में clipboard विकलप यानि की जो clipboard option है वो किस menu में थी दोस्तो इसमें 2007 में भी ये इसके अंदर ही थी home के अंदर और 10 में पूछे तो भी ये home के अंदर ही है next question number 22 कौन से program language के दवारा 3D में web page बना सकते हैं दोस्तो ये होती है VRML question number 23 MS Office में default print mode क्या होता है दोस्तो इसके अंदर default होता है portrait दोस्तो यहां पे आपको type भी पूछ सकता है तो इनकी pressed orientation कितने प्रकार की होती है ये भी आपको इसमें पूछा दा सकता है तो वहां पे आप कह सकते हो एक तो portrait होता है जो की default होता है एक होता है landscape ओके दोस्तो next लते हैं next question पे question number 24 और आम तोर पर Windows 95 द्वारा उप्योग की जाने वाली file system रिकिस्तान है दोस्तो F8032 है ये बट आजकल जो है NTFS में यूज होती है हाँ अगर पुराणवी Windows PC के बारे बुचे तो आपने F8032 ही बताना है question number 25 वेबसाइट के पहले page को रिकिस्तान कहते हैं दोस्तो जो वेबसाइट का पहला page होता है उसे अपने home page के नाम से बुलाती है question number 26 बेस बारा पर अधारित संख्या प्रणाली को क्या कहते हैं उसे कहते हैं duo decimal दोस्तो अगर बात आए 10 अंक पे तो वो होती है binary recording question number 27 MS Word में ruler का मदद करता है दोस्तो इसमें बस सिंपल मैं आपको बता देता हूँ जो ruler bar होती है उसका use किसलिए करते हैं दोस्तो उसके अंदर अपने indent होते हैं उनको भी set कर सकते हैं और जो अपने page की सीमा है उसे ही अपने बदल सकते हैं जिसे page margin कहते हैं इंगलिस के अंदर और जो अपने तालीका होती है उसे भी set कर सकते हैं तो यह सारे काम है यह आप ruler bar के द्वार कर सकते हो ruler bar को वैसे scale के जैसे ही होती है यह next question number 28 एक पूरोव संचीत प्रोग्राम को निस्पादित करने के लिए रिकिस्तान से रिकिस्तान में लाए जाता है दोस्तो इसका answer है memory को CPU में next question number 29 system के RAM का उप्योग करने के लिए CPU कौन से साधन का उप्योग कर था है दोस्तो इसके इंदर है address bus का question number 30 DDR का पूरा नाम क्या है इसका नाम है double data rate question number 31 Microsoft Office रिकिस्तान है तो दोस्तो Microsoft जो Office है दोस्तो यहाँ पे देखो बात किसकी कर रहे है Office की कर रहे है तो Office है वो तो एक यानि की application suite है अगर बात कर यहाँ पे MS Word की या फिर MS PowerPoint की तो वो कलाएंगे application software या application program उपके दोस्तो चलते next question पे next question है रिकिस्तान टोपलोजी का एक सामाने केबल का उपयोग करता है जो network में सबी उपकरनों को जोडने के लिए read की हड़ी की रूप में कारे करता है दोस्तो इसके अंदर है bus यानि की इसके अंदर bus टोपलोजी के अंदर एक एबल से ही सारे PC जोड़े होती है next question number 33 रिकिस्तान ग्रहागों को खुद्रा द्वारा संजालीत एम सुरक्षित वेबसाइट पर वित्य लेन देन करने की अनुमती देता है दोस्तो ये इसमें से कोई भी नहीं देता वित्य है next question number 34 रिकिस्तान कंप्यूटर द्वारा प्रोसेसर से डेटा अनुरोध की परिकिरिया के लिए लिया गया कुल समय है और फिर एक स्टोरेज डिवाइस में आफशक डेटा पुन प्राप्त करता है इसका answer है disk access time next question number 35 रिकिस्तान पीडी में VLSI और माइक्रो प्रोसेसर अस्तित्व में आया दोस्तों कि जो माइक्रो प्रोसेसर है वो कौन सी पीडी के कंप्यूटर में यूज किया जाने लगा है दोस्तों first पीडी की बात करें तो उसमें था vacuum tube और second पीडी की बात करें उसमें थे transaction और third PD की बात करें उसमें था IC यानि कि इंट्रीक्रेटर सरकीट और जो फूर्थ थी उसमें था ये माइक्रो प्रोसेसर नेक्स्ट क्योशन नमबर 36 वर्चुल मेमरी निम लिखित में से किसको पूरो क्या विकलब की रूप में secondary मेमरी में आवन्टित करता है ये होती है RAM question number 37 CUI का पूरा नाम क्या है दोस्तो इसकी full form है character user interface अब ये इसकी full form क्यों है ये भी मैं आपको बता दिता हूँ interface दो परकार के होते हैं computer के अंदर एक GUI और एक होता है CUI यानि कि GUI graphical user interface और CUI character user interface यानि कि जिसकी मैंने आपको पीछे एक प्रेशन बताया था MS DOS के बारे में तो वो CUI है यानि कि character user interface यानि कि उसके अंदर only अक्षर है यानि कि only command की द्वारी करया क्यों जाता है और जो होता है GUI उसमें picture बगर रखा use भी होता है ओके I think आप समझ गे होंगे रिकिस्तान परकार का internet connection है तो दोस्तो इसके अंदर है broadband दोस्तो वेव सर्च इंजन रिकिस्तान है दोस्तो वेव सर्च इंजन यानि कि जैसे कि वेव सर्च इंजन कौन कौन से हो गए गूगल हो गया, याहू हो गया, बिंग हो गया, आसक हो गया, बाइडू, बाइडू चाइना का सर्च इंजन है तो इनके जो कारे हैं ये सभी तीनों कारें सर्च इंजन कर सकते हैं तो इसका answer है उप्योग सभी दोस्तो एक वेव पेज में अंतर जो इमेटर रखते हैं वो ही होता है तो इसमें अंतर समंदी जानकारी इसके अंदर आएगा दोस्तो ये थे कुछ प्रेशन आपको वीडियो कैसा लगा, मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज अभी कर लीजिए और बैल आइकोन को ओन कर लीजिए क्योंकि दोस्तो इस चैनल पे हम कंप्यूटर से समंदीत हर प्रकार की वीडियो अप्लोड करते हैं तो आसा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अपने अन्य दोस्तो के शाज सेर जरूर करना दोस्तो गूर्डबाई नेक्स्ट बलेंगे एक न्यो इंटरेस्टिंग वीडियो को इन्दल बबाई